तो जिस तरह से आपको पता है हमारे पास react js की ये लेक्चर सीरीज चल रही है, तो आज के इस लेक्चर के अंदर हम बात करने वाले हैं how to add and use bootstrap in react. मतलब किस तरह से bootstrap को ऐड किया जाता है और यूज़ किया जाता है हमारी react ऐप के अंदर, उसको हम आज इस लेक्चर के अंदर देखेंगे। तो ये हमारा पार्ट नंबर 33 होगा। मैं हूं आपका सर मोहम्मद आदिल और अब हम अपना लेक्चर स्टार्ट करते हैं। तो भाई यहाँ पे देखो, आज जो हम बात करने वाले हैं कि भाई bootstrap को किस तरह से अपनी react एप्लीकेशन के अंदर ऐड करते हैं और उसको यूज़ करते हैं। भाई देखो, प्रीवियस लेक्चर्स के अंदर हमने बात की थी कि भाई css को हम किस तरह से अपनी react ऐप में ऐड करते हैं। css के हमने तरीके देखे थे, तीन तरीके देखे थे जिसके अंदर इनलाइन स्टाइल था, एक्सटर्नल था, स्टाइल शीट था और हमारे पास css मॉड्यूल्स थे। ये सारी चीज़ें हमने प्रीवियस लेक्चर्स के अंदर कवर किए हैं। लेकिन आज हम बात करने वाले हैं bootstrap। Bootstrap मतलब, bootstrap के बारे में आपको पता है एक फ्रंट एंड का फ्रेमवर्क है जिसके अंदर पहले से css की बहुत सारी क्लासेस बनी हुई हैं। तो उन बनी बनाई क्लासेस को किस तरह से हम यूज़ करेंगे अपनी react ऐप के अंदर, क्योंकि आपको पता है बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर फ्रेमवर्क है और बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है वेब एप्लीकेशंस के अंदर। तो उसी को हम आज अपनी react ऐप के साथ कनेक्ट करेंगे। तो यहाँ पे आ जाओ, देखो how to add and use bootstrap। तो देखो यहाँ पे bootstrap के बारे में अगर मैं आपको बताता जाऊँ, देखो bootstrap क्या है, is a free front end framework for faster and easier web development. मतलब एक फ्रंट एंड फ्रेमवर्क है, मतलब यूआई डिजाइनिंग के लिए हम इसको यूज़ करते हैं, जिसके थ्रू फास्टर एंड ईजियर हो जाती है हमारी वेब डेवलपमेंट। मतलब क्योंकि मैंने क्या बताया, bootstrap के अंदर बनी बनाई क्लासेस बहुत सारी मौजूद हैं जो कि हमारी वेबसाइट को बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव और ब्यूटीफुल बना देती है। मतलब bootstrap को यूज़ करके हमें अपनी क्लासेस बहुत कम यूज़ करनी पड़ती हैं, मतलब अपनी जो कस्टम css है वो बहुत ज़्यादा कम यूज़ करनी पड़ती है और सारी क्लासेस हम किसकी यूज़ करते हैं, bootstrap की। तो यहाँ पे देखो second point, Bootstrap also gives you the ability to easily create responsive designs. भाई देखो bootstrap का जो मकसद होता है इसको यूज़ करने का वो क्या होता है कि bootstrap को यूज़ करके हम रिस्पॉन्सिव डिज़ाइन बना सकते हैं। रिस्पॉन्सिव डिज़ाइन का मतलब ऐसी वेबसाइट जो कि आप एक दफ़ा बनाते हो और फिर उसे आप किसी भी डिवाइस के ऊपर चला सकते हो और उस वेबसाइट का लेआउट हर डिवाइस की स्क्रीन के हिसाब से ऑटोमेटिक एडजस्ट हो जाता है। इस चीज़ को कहते हैं रिस्पॉन्सिव डिज़ाइन। और रिस्पॉन्सिव डिज़ाइन हम किसको यूज़ करके बनाते हैं, bootstrap. ठीक है, तो ये तो bootstrap की कुछ बात मैंने आपको बताई। अब यहाँ पे देखो bootstrap का लेटेस्ट वर्जन कौन सा है, bootstrap 5। तो ये आपको पता होना चाहिए कि जो हम bootstrap का वर्जन यूज़ करेंगे वो कौन सा यूज़ करेंगे इस लेक्चर के अंदर, bootstrap 5। लेकिन भाई देखो ज़रूरी नहीं है कि आप bootstrap 5 ही यूज़ करो। अगर आप bootstrap के पुराने वर्जन पे काम कर रहे हो, 4 पे काम कर रहे हो, 3 पे काम कर रहे हो, तो उसको कैसे ऐड करेंगे वो भी मैं आपको इसी लेक्चर के अंदर बताऊंगा। लेकिन मैं रिकमेंड करूंगा कि आप bootstrap 5 के ऊपर आओ, क्योंकि bootstrap 5 bootstrap का एक लेटेस्ट वर्जन है। और सबसे बड़ी बात, bootstrap 5 के अंदर jQuery की सपोर्ट ख़त्म हो गई है। मतलब jQuery वाला जितना भी काम था वो bootstrap ने अपनी ही जावास्क्रिप्ट की फाइल के अंदर कर लिया है। और bootstrap 5 की मैंने कंप्लीट प्लेलिस्ट अपने चैनल पे बनाई हुई है, तो अगर किसी को bootstrap 5 की नॉलेज नहीं है तो हमारे इसी चैनल पे bootstrap 5 की प्लेलिस्ट आप फॉलो कर सकते हो। कंप्लीट चीज़ें जो भी इसके अंदर है वो मैंने उसमें बनाना सिखाई हुई हैं। और bootstrap 5 की जो प्लेलिस्ट है उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो भाई देखो, there are two ways of adding bootstrap in your React app. मतलब react ऐप के अंदर अगर आपको bootstrap ऐड करना है तो दो तरीके हैं, सही है। पहला तरीका यहाँ पे देखो, by adding C D N. C D N मतलब कंटेंट डिलीवरी नेटवर्क, मतलब हम bootstrap की सी डी एन उठा सकते हैं और उसको अपनी react ऐप के अंदर लगा सकते हैं। और आपको पता है सी डी एन मतलब जो bootstrap की फाइल्स होती हैं वो किसी एक सर्वर पे रखी हुई होती हैं, और अगर आप सी डी एन लेते हो bootstrap का और अपनी react ऐप में डालते हो तो आपका इंटरनेट लाजमी कनेक्ट होना चाहिए, मतलब आप इंटरनेट से ऑनलाइन होने चाहिए, मतलब आपका इंटरनेट कनेक्ट होना लाजमी है जब आप सी डी एन यूज़ करते हो। मतलब अगर आप इंटरनेट ऑफ कर दोगे तो आपके जो सी डी एन है वो काम नहीं करेगा। तो एक तो ये तरीका है। दूसरा तरीका है by adding bootstrap using N P M, मतलब हम नोड पैकेज मैनेजर को यूज़ करके bootstrap को अपने react ऐप के अंदर क्या कर लेते हैं, ऐड कर लेते हैं। और ये काम ऑफलाइन होता है। ऑफलाइन मतलब जब एन पी एम को यूज़ करके हम bootstrap को ऐड करते हैं तो bootstrap की फाइल्स हमारे react ऐप के अंदर आ जाती हैं, मतलब वो किसी दूसरी जगह से नहीं आ रही होती, बल्कि एन पी एम के थ्रू हम अपने bootstrap को अपने प्रोजेक्ट के अंदर react ऐप के अंदर ही उसकी फाइल्स को ऐड कर लेते हैं। और ये काम ऑफलाइन है। ऑफलाइन मतलब अगर आप ये सेकंड तरीका यूज़ करते हो तो आप भले इंटरनेट से डिस्कनेक्ट हो जाओ तब भी आपके पास ये वाला तरीका काम करेगा, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं जो पहला तरीका है कि सी डी एन को किस तरह से यूज़ करते हैं अपनी react ऐप के अंदर। तो यहाँ पे देखो पहला तरीका क्या है, by adding C D N, content delivery network, ये सी डी एन की फुल फॉर्म है। तो यहाँ पे देखो you will get the C D N from get bootstrap dot com, मतलब bootstrap की जो आपको सी डी एन मिलेगी, क्योंकि आपको पता है हम bootstrap 5 की बात कर रहे हैं ना, तो bootstrap 5 में क्या होता है, उसकी जो css और जे एस की फाइल्स होती हैं उनके हम सी डी एन उठा के अपनी react ऐप के अंदर डालते हैं। तो यहाँ पे यही कह रहा है वो जो सी डी एन है वो आपको bootstrap की जो ऑफिशियल वेबसाइट है यहाँ से मिल जाएगा। और फिर add that C D N in your index dot H T M L file inside your public folder in your React app. भाई आपको पता है जब भी हम react ऐप बनाते हैं तो react ऐप के अंदर हमें एक पब्लिक फोल्डर मिलता है, एक पब्लिक डायरेक्टरी मिलती है और उसके अंदर हमारी एक फाइल होती है index dot H T M L. और देखो ये वही फाइल होती है जहाँ पे हमारा वो जो react ऐप का जितना भी डेटा है वो रेंडर होता है इस फाइल के अंदर index dot H T M L में। तो यहाँ पे क्या कह रहा है, जो हम C D N get bootstrap dot com से उठाएंगे उसको हम कहाँ पे ऐड करेंगे, index dot H T M L. और index dot H T M L हमें कहाँ मिलेगी, हमारे पब्लिक फोल्डर में react ऐप के अंदर। तो सबसे पहले चलते हैं इस वेबसाइट में गेट bootstrap डॉट कॉम। तो यहाँ पे देखो मैंने अपना गूगल ओपन किया हुआ है, यहाँ पे मैं सिंपल लिखता हूँ गेट bootstrap, ठीक है, गेट bootstrap आप गूगल पे लिखो तो देखो पहला पहला आपके पास लिंक आ गया गेट bootstrap डॉट कॉम, आपने इसके ऊपर क्लिक करना है। और देखो आज के टाइम पे जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो हमारे पास लेटेस्ट वर्जन इसका कौन सा चल रहा है, देखो आपको नज़र आ रहा होगा वर्जन 5, मतलब 5.2। तो हम लेटेस्ट यूज़ कर रहे हैं, लेकिन आप चाहो तो आप पुराना वर्जन जो कि 4 है, 3 है, आप वो भी यहीं से डाउनलोड कर सकते हो। तो मैं आपको बताता हूँ यहाँ से कैसे डाउनलोड करोगे। भाई यहाँ पे देखो, यहाँ पे टॉप राइट साइड पे आ जाओ, आपके वर्जन नज़र आ रहा है। देखो अभी लेटेस्ट 5 सेलेक्ट है, लेकिन अगर आपको 4 चाहिए तो देखो यहाँ पे आपको नज़र आ रहा है 4 भी है, 3 भी है, 2 भी है। तो यहाँ से आप जिस वर्जन का bootstrap यहाँ पे उसका CDN उठाना चाह रहे हो, आपने यहाँ से वो लाजमी सेलेक्ट करना है, ठीक है। मैंने अभी यहाँ पे क्या सेलेक्ट किया हुआ है, 5.2 जो कि लेटेस्ट है, ठीक है, ठीक है। तो सिलेक्ट करने के बाद आपने क्या करना है, स्क्रॉल करके थोड़ा सा नीचे आना है और यहाँ पे देखो आपको एक लिंक नज़र आ रहा होगा डाउनलोड, ठीक है। आपने डाउनलोड के ऊपर क्लिक करना है। तो यहाँ पे देखो, तो देखो यहाँ पे आपको एक सेक्शन नज़र आ रहा होगा compiled C S S and J S। तो आपने स्क्रॉल करके नीचे आना है, क्योंकि देखो हमें फाइल्स डाउनलोड नहीं करनी, हमें उसका CDN चाहिए। तो देखो नीचे आओ, यहाँ पे देखो ये आपको नज़र आ रहा है CDN, ये देखो ये है CDN लिंक्स, मतलब देखो यहाँ पे आपको नज़र आ रहा होगा bootstrap dot min dot C S S, लेकिन ये फाइल कहाँ पे रखी हुई है, यहाँ पे रखी हुई है जे एस डिलीवर, मतलब यहीं से हम इसको कॉपी करेंगे। और इसके नीचे देखो bundle dot min dot J S, हमें ये वाली फाइल नहीं चाहिए, हमें अभी फ़िलहाल ये वाली फाइल चाहिए, ठीक है। तो इसका हम लिंक कॉपी कर लेते हैं, वरना यहाँ पे देखो आपको एक बटन नज़र आ रहा होगा कॉपी टू क्लिपबोर्ड, आप इसके ऊपर क्लिक करो और क्लिक करने के बाद आप आ जाओ यहाँ पे अपनी react ऐप के अंदर आ जाओ, ठीक है। तो यहाँ पे देखो ये जो दूसरी फाइल्स हैं इसको मैं क्लोज़ कर लेता हूँ यहाँ से। ये css मॉड्यूल्स वाला लेक्चर है जो हमने लास्ट क्लास में कवर किया था। तो देखो ये जो CDN मैंने कॉपी किया है इसको मैं ऐड कहाँ पे करूँगा, देखो मैंने आपको बताया कि पब्लिक का फोल्डर है, यहाँ पे देखो आपको पब्लिक का फोल्डर नज़र आ रहा है, इसके अंदर फाइल आपको नज़र आ रही होगी index dot H T M L, आपने इसको ओपन करना है, ठीक है, index dot H T M L को। और यहाँ पे देखो हेड के अंदर, हेड के क्लोजिंग टैग से पहले आपने इसको यहाँ पे पेस्ट करना है, ठीक है। देखो पेस्ट हो गया और ये देखो मुझे सिर्फ ये वाला लिंक चाहिए, सही है। तो ये जो स्क्रिप्ट है इसको मैं यहाँ से रिमूव कर देता हूँ, ठीक है। इस स्क्रिप्ट की लाइन को मैंने सेलेक्ट किया, इसको मैं रिमूव कर देता हूँ क्योंकि अभी मुझे सिर्फ कौन सी फाइल चाहिए, bootstrap की ये जो css फाइल है ये मुझे चाहिए, सही है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो अब मैं इसको सेव करता हूँ और मैं क्या करता हूँ, अब मैं एक फ्रेश कंपोनेंट बनाता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे आओ एस आर सी के फोल्डर के अंदर, यहाँ पे मैं कंपोनेंट बनाता हूँ, राइट क्लिक करते हैं, न्यू फाइल पे जाते हैं और इसका मैं नाम रख लेता हूँ फॉर एग्जांपल बी एस कंपोनेंट, ठीक है। इसका क्या नाम रख रहा हूँ मैं, बी एस कंपोनेंट, और यहाँ पे आके मैं एंटर करता हूँ। अब देखो आप यहाँ पे क्लास बेस्ड कंपोनेंट भी बना सकते हो, फंक्शन बेस्ड कंपोनेंट भी बना सकते हो, दोनों पे ये काम करेगा, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पे फंक्शन बेस्ड कंपोनेंट बनाता हूँ तो उसके लिए शॉर्टकट क्या यूज़ करना है, आर एफ सी ई, ठीक है। यहाँ पे आके मैं एंटर करता हूँ तो ये देखो ये फंक्शन कंपोनेंट हमारे पास आ गया। तो देखो इसके अंदर मैं क्या करता हूँ, इसके अंदर मैं एक एच वन बनाता हूँ, ठीक है, एक एच वन बनाता हूँ और यहाँ पे मैं कहता हूँ वेलकम टू लर्निंग नेवर एंड्स, ठीक है। और अब देखो, अब मैं यहाँ पे bootstrap की कुछ क्लासेस इस एच वन के ऊपर लगाता हूँ, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ, इस एच वन के अंदर यहाँ पे देखो मैं क्लास नेम का एट्रीब्यूट यहाँ पे यूज़ करूँगा, क्योंकि मैं क्लास यूज़ नहीं कर सकता क्योंकि ये react है और क्लास इसके अंदर जावास्क्रिप्ट के अंदर एक कीवर्ड होता है। तो यहाँ पे फॉर एग्जांपल bootstrap की एक क्लास आती है, ठीक है, मैं यहाँ पे इसको कहता हूँ बीजी सक्सेस, ठीक है, जो कि ग्रीन कलर का बैकग्राउंड अप्लाई करता है, ठीक है। तो ये क्लास bootstrap की है, सही है। और भाई देखो ये जो कंपोनेंट है इसको मैं रेंडर कहाँ पे करता हूँ, देखो ऐप डॉट जे एस की फाइल आपको यहाँ पे नजर आ रही होगी, यहाँ पे मैं अपना ये वाला कंपोनेंट ऐड करता हूँ, ठीक है। तो हमारे कंपोनेंट का नाम हमने क्या रखा था, बी एस कंपोनेंट, एंटर करो, ठीक है। और जैसे ही आप एंटर करोगे सिलेक्ट करके, तो ये देखो बी एस कंपोनेंट का इंपोर्ट यहाँ पे ऐड हो गया। और ये जो ऐप वाली फाइल है इसको मैंने कहाँ पे कॉल किया हुआ है, यहाँ पे देखो हमारी इंडेक्स डॉट जी एस में, क्योंकि आपको पता है जब भी मैं अपनी react ऐप रन करता हूँ तो सबसे पहले इंडेक्स डॉट जी एस वाली फाइल एग्जीक्यूट होती है और इसके अंदर मेरा ऐप कंपोनेंट कॉल हो जाएगा। और ऐप कंपोनेंट के अंदर यहाँ पे देखो कौन सा कंपोनेंट मैंने ऐड किया हुआ है, बी एस कंपोनेंट, सही है। तो यहाँ पे अगर आप एक चीज़ नोटिस करो इंडेक्स डॉट जी एस, इसके अंदर ऐप कंपोनेंट रेंडर हो रहा है ना, लेकिन ऐप कंपोनेंट आप देखो कहाँ पे रेंडर हो रहा है, रूट में। और रूट क्या है बेसिकली, देखो रूट आपको ये आईडी नज़र आ रही है, गेट एलिमेंट बाय आईडी, तो ये रूट कहाँ पर है, ये है आपके index dot H T M L में। यहाँ पे देखो नीचे आ जाओ, ये देखो आपको एक डिव नजर आ रहा है, मतलब जो हमारा वो जो कंपोनेंट है ना बी एस कंपोनेंट, वो यहाँ पे आके रेंडर हो जाएगा। और यहीं पे देखो मैंने अपनी bootstrap यहाँ पे रखी हुई है, ये आपको लिंक नजर आ रहा होगा, ठीक है। तो मतलब जो क्लासेस मैं यहाँ पे अप्लाई कर रहा हूँ ना, ये देखो बी जी सक्सेस, वो बेसिकली यहाँ index dot H T M L में आके हमारे इस रूट वाले डिव के अंदर रेंडर हो जाएगा और इसके ऊपर वो जो मैंने bootstrap अप्लाई की है वो भी हमें नज़र आ जाएगी, ठीक है। तो अब इसको सेव करते हैं, ठीक है, और ब्राउज़र पे चलते हैं, तो अब आप इसका रिजल्ट देखना, ठीक है। यहाँ पे आते हैं react ऐप के अंदर, तो ये देखो आपको नजर आ रहा है मैंने क्या लिखा हुआ है, welcome to learning never ends. और इसके देखो बैकग्राउंड में बीजी कलर क्या अप्लाई हुआ हुआ है, बीजी सक्सेस, जो कि ग्रीन कलर है, मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पे, ठीक है, नजर आ रहा है। अच्छा एक और bootstrap की क्लास यूज़ करता हूँ। देखो हमारा ये टेक्स्ट अभी ब्लैक है ना, अगर मैं इस टेक्स्ट को वाइट करना चाहूँ तो bootstrap की एक क्लास यहाँ पे मौजूद है, वो मैं आपको बता देता हूँ। उस क्लास का नाम है टेक्स्ट वाइट। टेक्स्ट वाइट कर देता हूँ, सेव करता हूँ, ब्राउज़र पे आते हैं, तो ये देखो इसका टेक्स्ट ब्लैक से क्या हो गया, वाइट हो गया। और अगर मैं इसकी पैडिंग थोड़ी सी बढ़ाता हूँ, ठीक है, तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ पी फाइव, ये भी bootstrap की एक क्लास है पैडिंग फाइव, जो कि चारों साइड से पैडिंग प्रोवाइड करेगा हमारे एच वन के अंदर। तो यहाँ पे देखो, ये देखो आपको नजर आया, टॉप से, बॉटम से, लेफ्ट से, राइट से हमें पैडिंग यहाँ पे रिसीव हो गई, ठीक है। तो और जितनी भी क्लासेस हैं आपके पास वो सारी आप यहाँ पे, मतलब जो भी एलिमेंट्स आपके पास होंगे उनके ऊपर आप bootstrap की क्लासेस अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। तो देखो ये तो पहला तरीका था, ये पहला तरीका था जिसमें मैंने आपको क्या बताया, यहाँ पे देखो जिसके अंदर हमने क्या किया, गेट bootstrap डॉट कॉम से सी डी एन उठाई और उसको अपनी index dot H T M L में डाल दिया। और भाई यहाँ पे देखो, देखो ये तो अभी मैंने css की सी डी एन उठाई है ना यहाँ से, देखो आप थोड़ा सा नीचे आ जाओ, देखो यहाँ पे आपको ये जावा स्क्रिप्ट की जो फाइल होती है मिन डॉट जी एस, उसका देखो सी डी एन आपको नजर आ रहा होगा, जो कि स्क्रिप्ट फाइल होती है। और भी अगर आपको कोई डेटा चाहिए, popper dot min dot J S चाहिए, ठीक है, वो उनके सी डी एस भी आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। आपने सिंपल कॉपी करना है और उसको ऐड कहाँ पे कर देना है, अपनी index dot H T M L वाली फाइल में। तो ये हो गया हमारा पहला तरीका। अब चलते हैं दूसरे तरीके की तरफ, ठीक है। दूसरे तरीके में मैंने आपको क्या बताया, by adding bootstrap using N P M, मतलब एन पी एम को यूज़ करके हम bootstrap किस तरह से react ऐप में ऐड करते हैं। और ये ऑफलाइन होता है, क्योंकि मैंने आपको बताया जो प्रीवियस तरीका था ये वाला, इसमें क्या होता है, इसमें आपका नेट लाजमी कनेक्ट होना चाहिए, क्योंकि जो सी डी एन होती है ये कहाँ से आ रही होती है, ये किसी दूसरे, अ, वेबसाइट से आ रही होती है, सर्वर से आ रही होती है। तो वहाँ से आपकी जो फाइल फैच होती है उसके लिए आपको इंटरनेट कनेक्ट करना लाजमी है। लेकिन अब मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ एन पी एम के थ्रू आप समझ लो कि हम अपने bootstrap को इंस्टॉल कर लेंगे अपनी ही react ऐप के अंदर। तो देखो इस काम को करने के लिए मैं सबसे पहले तो ये जो index dot H T M L में ये जो मैंने लिंक ऐड किया था ना, ठीक है, इसको मैं कमेंट कर देता हूँ। सेलेक्ट करता हूँ, कंट्रोल फॉरवर्ड स्लैश करके इसको मैं कमेंट कर दिया, ठीक है। और जैसे ही कमेंट करूँगा, अगर ब्राउज़र पे आओ, ठीक है, और यहाँ पे रिजल्ट देखो तो देखो जो भी मैंने उसके ऊपर bootstrap की css अप्लाई की थी वो रिमूव हो गई, ठीक है। तो अब मुझे यहाँ पे क्या करना है, एन पी एम के थ्रू bootstrap को ऐड करना है। मतलब एन पी एम की एक कमांड मैं आपको बताऊंगा, उसको यूज़ करके आप अपने bootstrap को इंस्टॉल कर लेते हो। तो यहाँ पे आ जाओ, स्टेप वन। स्टेप वन में क्या करना है, सबसे पहले आपने ये वाली कमांड टाइप करनी है। क्या है कमांड, एन पी एम इंस्टॉल, फिर हाइफन हाइफन सेव और फिर bootstrap. मतलब देखो ये जो कमांड है ना, ये आपको bootstrap का लेटेस्ट वर्जन ला के देगी, ये आपने याद रखना है। पुराना वर्जन कैसे इंस्टॉल करोगे वो भी अभी मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले मैं इस कमांड को रन करता हूँ, ठीक है। अच्छा, कमांड को रन करने से पहले देखो हमारी react ऐप के अंदर एक फाइल होती है ना, पैकेज डॉट जेसन, मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखो पैकेज डॉट जेसन के अंदर आ जाओ और यहाँ पे देखो ये आपको डिपेंडेंसीज का एक सेक्शन नज़र आ रहा होगा। अभी देखो इसके अंदर कहीं भी bootstrap आपको नज़र नहीं आ रही होगी, लेकिन जैसे ही मैं वो कमांड एंटर कर दूंगा तो bootstrap की डिपेंडेंसी यहाँ पे क्या हो जाएगी, ऐड हो जाएगी, ठीक है। तो देखो अब सबसे पहले मुझे क्या करना है, देखो अभी ये मैंने एन पी एम स्टार्ट करके अपना प्रोजेक्ट लोकल सर्वर पे रन किया हुआ है ना, तो पहले तो मुझे इसको क्लोज करना है, मतलब अपने टर्मिनल को ही जो सर्वर रन हो रहा है इसको मुझे यहाँ पे बंद करना है। तो उसके लिए शॉर्टकट यूज़ करूँगा कंट्रोल सी। देखो कंट्रोल सी किया, देखो ये बंद हो गया और वापस हमारे पास देखो ये कमांड प्रॉम्प्ट आ गया। तो मैं यहाँ पे ये वाली कमांड टाइप करूँगा, कौन सी, N P M install hyphen hyphen save और फिर bootstrap. तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ N P M install hyphen hyphen save और फिर यहाँ पे bootstrap, ठीक है। और ये कमांड क्या करेगी, लेटेस्ट वर्जन, मतलब लेटेस्ट वर्जन कौन सा है, फाइव, फाइव पॉइंट टू, वो आपको यहाँ पे ला के देगी। तो देखो मैं एंटर करता हूँ, तो जैसे ही एंटर करूँगा आप अपनी ये पैकेज डॉट जेसन वाली फाइल के ऊपर भी ज़रा फोकस करना, ठीक है।
तो यहाँ पे देखो, ये देखो आपको नजर आ रही है bootstrap की डिपेंडेंसी यहाँ पे ऐड हो चुकी है, और कौन सा वर्जन है, 5.2.0, ठीक है। तो अगर आपको मेक श्योर करना है तो कमांड रन करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हो पैकेज डॉट जेसन में इसकी डिपेंडेंसी ऐड हो जाएगी। तो देखो, और एक बात आपने याद रखना है, जब आप ये कमांड टाइप करोगे ना, आपका इंटरनेट लाजमी कनेक्ट होना चाहिए। और दूसरी बात भाई देखो, जब आप ये npm के थ्रू अपनी bootstrap को ऐड करते हो react में, तो उसका फोल्डर आपको कहाँ पे मिलेगा। भाई देखो, मैं यहाँ पे आता हूँ अपने डायरेक्टरी स्ट्रक्चर में, और यहाँ पे देखो आपको पता है कि हमारे पास यहाँ पे नोड मॉड्यूल्स का एक फोल्डर होता है, ठीक है। आप इसको एक्सपेंड करो और थोड़ा सा स्क्रॉल करके आपने नीचे आना है, यहाँ पे मिलेगा आपको bootstrap का फोल्डर, ठीक है। तो मैं आपको दिखा देता हूँ, ये फाइल सारी असेंडिंग ऑर्डर में सॉर्टेड होती हैं। तो यहाँ पे देखो अभी ए चल रहा है और नीचे आओ, थोड़ा सा नीचे आओगे आपको यहाँ पे बी फॉर bootstrap मिल जाएगा। ये देखो, ये आपको नजर आ रहा है bootstrap, आप इसको एक्सपेंड करो, मतलब नोड मॉड्यूल्स के अंदर bootstrap का फोल्डर है, और फिर bootstrap के अंदर देखो एक डिस्ट का फोल्डर है, मतलब डिस्ट्रीब्यूटेड, और देखो इसके अंदर css का फोल्डर है, और इसके अंदर हमें फाइल चाहिए कौन सी, मैं आपको दिखा देता हूँ। फाइल हमें चाहिए ये वाली bootstrap dot min dot C S S, क्योंकि मिनीफाइड वर्जन होता है, कंप्रेस्ड फाइल होती है, इसलिए हम इसको यूज़ करेंगे। लेकिन अगर आप अनकम्प्रेस्ड फाइल यूज़ करना चाह रहे हो तो आप bootstrap dot C S S को भी यूज़ कर सकते हो। तो भाई देखो, अब मुझे इस फाइल को इंपोर्ट करना है, लेकिन ये फाइल मौजूद कहाँ पर है, ये फाइल css के फोल्डर में, css डिस्ट में है, डिस्ट bootstrap में और bootstrap नोड मॉड्यूल्स में। तो देखो ये जो मैंने अपना बी एस कंपोनेंट यहाँ पे बनाया था, ठीक है, तो अब ये जो css फाइल है ना, वो मैं यहाँ पे इंपोर्ट करता हूँ। किस तरह से इंपोर्ट करूँगा, देखो पहले इंपोर्ट का कीवर्ड और फिर यहाँ पे देखो मैं डॉट डॉट, ठीक है, डॉट डॉट स्लैश, ये क्यों लगाया मैंने, क्योंकि मुझे अपने यहाँ पे एस आर सी के फोल्डर के बाहर आना है, मतलब नोड मॉड्यूल्स में आना है। तो देखो नोड मॉड्यूल्स पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे आके दोबारा फॉरवर्ड स्लैश लगाता हूँ, और इसके अंदर यहाँ पे कौन सा फोल्डर था, नोड मॉड्यूल्स के अंदर bootstrap, ये देखो ये नजर आ रहा है आपको, इस पे क्लिक करो और फिर यहाँ पे आ जाओ, bootstrap के अंदर डिस्क का फोल्डर है तो एंटर करो, और फिर डिस्क के अंदर हमारे पास एक फोल्डर है css का, ठीक है। तो css के अंदर जो हमें फाइल चाहिए वो कौन सी है, bootstrap dot min dot C S S, ठीक है। तो ये लाइन जैसी आपने ऐड की, मतलब आपने अपनी bootstrap dot min dot C S S वाली फाइल को क्या कर लिया, यहाँ पे इंपोर्ट कर लिया। और देखो इसके ऊपर क्लासेस लगी हुई हैं, ठीक है। अब मैं इसको सेव करता हूँ और इसका आउटपुट आपको ब्राउज़र पे दिखाता हूँ। यहाँ पे आ जाओ। अच्छा देखो अभी आउटपुट शो नहीं हो रहा, क्यों? क्योंकि मैंने एन पी एम स्टार्ट नहीं किया, क्योंकि मैंने स्टॉप कर दिया था ना, तो मुझे इसको दोबारा स्टार्ट करना पड़ेगा। तो एन पी एम स्टार्ट लिखता हूँ और यहाँ पे आके एंटर करता हूँ।
ठीक है, देखो हमारा यहाँ पे ये सर्वर रन हो चुका है। ठीक है, तो अब मैं अपने ब्राउज़र पे चलता हूँ। ठीक है, इसको एक दफ़ा हम रिफ़्रेश कर लेते हैं। तो ये देखो जैसे ही मैंने रिफ्रेश किया यहाँ पे देखो रिजल्ट नजर आ रहा है। टेक्स्ट वाइट अप्लाई किया था, टेक्स्ट वाइट हो गया, बीजी सक्सेस अप्लाई किया था, ग्रीन हो गया, और फिर इसमें पैडिंग भी अप्लाई की हुई थी, मतलब तीन क्लासेस मैंने अप्लाई की थी ना, ये तीनों की तीनों यहाँ पे हो चुकी हैं। और ये कहाँ से आ रही है, ये इस पाथ से आ रही हैं, और इस पाथ को जब मैंने इंस्टॉल किया था कैसे किया था, एनपीएम के थ्रू। ठीक है, तो आपने ये पॉइंट यहाँ पे याद रखना है। अच्छा, अब मैं एक और चीज़ आपको बताता हूँ। जिस तरह देखो मैंने आपको बताया कि भाई देखो अभी ये लेटेस्ट वर्जन इंस्टॉल हुआ है ना, अगर मुझे लेटेस्ट वर्जन नहीं, मुझे पुराना वर्जन चाहिए, मुझे 4 चाहिए, 3 चाहिए, तो उसके लिए आप क्या करोगे, यहाँ पे देखो। अच्छा देखो पहला स्टेप तो मैंने आपको यहाँ पे बताया ना कि ये वाली कमांड जो कि लेटेस्ट bootstrap आपको ला के देगी। अब देखो दूसरी कमांड, ये जो दूसरी कमांड है ये आपको bootstrap का वो वर्जन ला के देगी जो आप यहाँ पे स्पेसिफाई करोगे। मतलब देखो एट the rate के बाद आपने क्या करना है, अपना वो जो bootstrap का वर्जन है वो स्पेसिफाई करना है। लेकिन भाई अभी आप एक चीज़ नोटिस करो, अभी तो bootstrap ये मैंने यहाँ पे ऐड कर दिया ना जो कि लेटेस्ट वर्जन है, तो मुझे सबसे पहले ये जो bootstrap की डिपेंडेंसी है इसको अनइंस्टॉल करना पड़ेगा। तो अनइंस्टॉल करने के लिए मैं क्या करता हूँ, देखो दोबारा पहले मैं अपना ये सर्वर स्टॉप करता हूँ, कंट्रोल सी, और यहाँ पे देखो मैं यहाँ पे कमांड क्या लिखूंगा, एनपीएम, ठीक है, उसके बाद अनइंस्टॉल, और अनइंस्टॉल के बाद स्पेस देकर मैं यहाँ पे लिखूंगा bootstrap. ठीक है, बस सिंपल सी इतनी सी कमांड लिखोगे तो ये जो डिपेंडेंसी है ये हमारे react ऐप के अंदर से अनइंस्टॉल हो जाएगी। एंटर करता हूँ, ठीक है, तो ये देखो ये अनइंस्टॉल होना स्टार्ट हो रहा है, और जैसे ही अनइंस्टॉल हो जाएगा यहाँ पे देखो जो आपको bootstrap नज़र आ रहा है ना, ये यहाँ से इसकी डिपेंडेंसी गायब हो जाएगी। तो ये देखो ये कंप्लीट हो गया, और यहाँ से देखो जो bootstrap की डिपेंडेंसी थी वो क्या हो गई, यहाँ से रिमूव हो गई। और अब मैं क्या कह रहा हूँ, अब मुझे फॉर एग्जांपल 4 वर्जन चाहिए। ठीक है, तो देखो ये वाली इस कमांड पे आता हूँ मैं, कौन सी, ये वाली कमांड, और इसके बाद मैं यहाँ पे एट the rate लगाता हूँ, और मैं कह रहा हूँ कि भाई मुझे पुराना वर्जन चाहिए 4.3.1। ठीक है, मैं कह रहा हूँ मुझे ये वाला वर्जन चाहिए, ये वाला वर्जन मुझे bootstrap का इंस्टॉल करके दो, मतलब 4। तो यहाँ पे आके एंटर करता हूँ, तो ये देखो ये इंस्टॉल होना स्टार्ट हो गया। और अभी देखो पैकेज डॉट जेसन में कोई bootstrap नहीं है, लेकिन जब इसकी डिपेंडेंसी ऐड हो जाएगी तो इसका वर्जन आप देखना। तो अब यहाँ पे देखो नज़र आ रहा है bootstrap की डिपेंडेंसी, और कौन सा वर्जन है जो मैंने स्पेसिफाई किया था एट the rate के बाद 4.3.1। ठीक है, और ये जो मैंने क्लासेस लगाई है ना, ठीक है, ये वाली क्लासेस, ये वाली क्लासेस हमारे पास bootstrap 4 के अंदर भी मौजूद हैं। ठीक है, तो अगर मैं दोबारा से npm start करके इसका रिजल्ट आपको दिखाता हूँ, npm start करते हैं, एंटर करते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे देखो हमारा सर्वर स्टार्ट हो चुका है। ब्राउज़र पे मैं आता हूँ और इसको मैं एक दफ़ा रिफ़्रेश कर लेता हूँ। तो यहाँ पे देखो नजर आ रिजल्ट आपको। और थोड़ा सा अगर आप ग्रीन कलर को नोटिस करो, ये थोड़ा सा लाइट ग्रीन हो गया, मतलब वो थोड़ा सा डार्क था, ये थोड़ा सा लाइट ग्रीन है, क्योंकि यहाँ पे bootstrap का वर्जन मैंने चेंज किया, ठीक है। तो इस तरह से आप जो भी वर्जन चाहो वो यहाँ पे आप इंस्टॉल कर सकते हो। तो उसके लिए कमांड क्या है, उसके लिए कमांड है आपके पास, ये देखो एट द रेट लगाना है और अपना वर्जन नेम स्पेसिफाई करना है। और इसकी जो एग्जाम्पल है वो यहाँ पे देखो इस तरह से आपने लिखना है, ठीक है। बता रहा है N P M install save bootstrap और एट द रेट के बाद जो भी आपका वर्जन है। अच्छा, फिर यहाँ पे देखो स्टेप नंबर टू, देखो ये मैंने आपको बताया स्टेप नंबर टू में आपने ये वाला काम करना है, क्योंकि जो भी आप bootstrap यहाँ पे ऐड करोगे एन पी एम के थ्रू वो नोड मॉड्यूल्स में जाएगी। नोड मॉड्यूल्स के अंदर bootstrap का फोल्डर मिलेगा, bootstrap के अंदर डिस्ट होगा, डिस्ट के अंदर css होगा और css के अंदर आपकी ये जो फाइल है bootstrap dot min dot C S S वो भी आपको मिल जाएगी। और एक और बात याद रखना, डिस्ट के अंदर एक जे एस का फोल्डर भी होता है जिसके अंदर हमारी कौन सी फाइल होती है, bootstrap dot min dot J S. तो अगर मैं आपको दिखाऊं, देखो मैं डिस्ट में चलता हूँ, यहाँ पे ये जो हमारा फोल्डर था, ये देखो bootstrap है, डिस्ट है, और डिस्ट के अंदर अब ये css मैंने ओपन किया ना, मैं css को यहाँ से क्लोज करता हूँ, ठीक है। देखो css को मैं क्लोज करता हूँ, ये देखो जे एस नजर आ रहा है, इसको एक्सपेंड करो और ये देखो इसके अंदर फाइल होगी, ये देखो ये वाली bootstrap dot min dot J S. तो उसको भी आप इसी तरह से इंपोर्ट करोगे जिस तरह से मैंने ये वाला काम किया है। और इंपोर्ट तभी करोगे जब आपको bootstrap वाली जो जे एस की फाइल है उसकी रिक्वायरमेंट होगी तब, सही है। तो ये दो स्टेप्स हैं, ये आपने फॉलो करना है। अच्छा फिर आ जाओ, फिर मैंने आपको बताया अनइंस्टॉलिंग डिपेंडेंसीज। भाई देखो अभी मैंने bootstrap की डिपेंडेंसी अनइंस्टॉल की थी ना, और उसके लिए मैंने कमांड कौन सी डाली थी, N P M uninstall bootstrap। भाई देखो ज़रूरी नहीं है कि bootstrap की डिपेंडेंसी आप अनइंस्टॉल कर सकते हो इस कमांड के थ्रू, यहाँ पे कोई भी डिपेंडेंसी आप डाल सकते हो। मतलब पहले आपने एन पी एम लिखना है, फिर अनइंस्टॉल, और फिर जो भी डिपेंडेंसी आप अनइंस्टॉल करना चाह रहे हो उसका नाम आप यहाँ पे bootstrap की जगह पे लिख सकते हो, ठीक है। क्लियर है यहाँ तक? तो ये था आज का हमारा लेक्चर जिसके अंदर हमने बात की कि bootstrap को किस तरह से आप ऐड कर सकते हो और यूज़ कर सकते हो अपनी react ऐप के अंदर। तो भाई अगर आपको ये लेक्चर मेरा समझ में आया हो और पसंद आया हो तो एक छोटी सी गुजारिश है कि यार सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना चैनल को, लाइक भी कर लेना, कमेंट भी कर लेना, शेयर भी कर लेना और बेल का आइकन लाजमी प्रेस कर लेना, क्योंकि और भी बहुत सारी वीडियोज़ react ऐप के अंदर आने वाली हैं। तो मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए मुझे दो इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।